नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका sarkarinaukari alerts पे। दोस्तों, Delhi subordinate service selection board DSSB के वेरियस पोस्ट रिक्रूटमेंट 2023 के नोटिफिकेशन आ चुके हैं, जिसके इंपॉर्टेंट डेट्स इस प्रकार हैं। एप्लीकेशन फॉर्म भरने की डेट होगी 9 मार्च 2023 से 7 अप्रैल 2023 और लास्ट डेट होगी पेमेंट करने की 7 अप्रैल 2023। दोस्तों, एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड जैसे आएगा हम नोटिफिकेशंस और शॉर्ट्स के माध्यम से आपको यहाँ पर नोटिफाई कर देंगे, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अभी आप देख सकते हैं एप्लीकेशन फ़ी जो होगी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए सौ सौ रुपये, एस सी एस टी और आल कैटेगरीज की जो लड़कियां हैं उनके लिए मात्र शून्य रुपये, यानी कि कुछ नहीं होगी। एप्लीकेशन आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं credit card, debit card, net banking, UPI के माध्यम से। और आपकी एज लिमिट 7 अप्रैल 2023 तक। वर्क अटेंडेंट पोस्ट के लिए मिनिमम 18 साल, मैक्सिमम 27 साल और सभी पोस्ट के लिए मिनिमम मैक्सिमम एज 30 साल होनी चाहिए। और एज रिलैक्सेशन के लिए आगे के स्लाइड्स देखें। अभी यहाँ पर देख सकते हैं जो टोटल जो रिक्रूटमेंट है वह दो सौ अट्ठावन पोस्ट के लिए होगी, जिसमें instructor millwright, technical assistant junior, maintenance mechanic के लिए टोटल जो पोस्ट हैं वह 7, 2 और 1 है। और आपकी eligibility diploma in mechanic engineering with 2 साल एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए। और दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, craft instructor basic cosmetology for NTC, STC और एनएसी होल्डर्स। दोस्तों N C, N T C, S T C और एन ए सी होल्डर्स के लिए जो अदर पोस्ट हैं उनके लिए भी सेम ही सेम एलिजिबिलिटी डिटेल्स होगी, तो इसे ध्यान से सुनिएगा। क्लास 10 एग्जाम पास होना चाहिए आपको साइंस और मैथमेटिक्स के साथ, विद आईटीआई सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए इन रिलेटेड ट्रेड में, और इसके साथ ही 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब यहाँ पर देख सकते हैं craft instructor basic cosmetology for degree और डिप्लोमा होल्डर्स। ध्यान से सुनिएगा, डिग्री और डिप्लोमा होल्डर्स के लिए जो अदर पोस्ट हैं उनके लिए भी एलिजिबिलिटी डिटेल्स सेम है, तो इसको ध्यान से सुनिएगा। अभी आप इसमें डिग्री और डिप्लोमा होल्डर हैं तो आपके पास क्या होना चाहिए, क्लास 10 एग्ज़ाम पास होना चाहिए आपको साइंस और मैथमेटिक्स में, और बीई या बीटेक डिग्री होनी चाहिए रिलेटेड ट्रेड में 1 साल के एक्सपीरियंस के साथ, या फिर डिप्लोमा होना चाहिए रिलेटेड ट्रेड में 2 साल के एक्सपीरियंस के साथ। ठीक है, इसी प्रकार craft instructor mechanic motor vehicle for NTC, STC और एनएसी होल्डर के लिए 11 पोस्ट हैं। और जैसा कि मैंने बताया एलिजिबिलिटी क्लास 10 एग्जाम पास होना चाहिए साइंस और मैथमेटिक्स के साथ, और आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए रिलेटेड ट्रेड में विद 3 साल का एक्सपीरियंस के साथ, और एलएमबी ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए आपके पास। और crafts instructor draftsman civil NTC, STC, NAC holders के लिए 19 पोस्ट हैं। और देख सकते हैं बिल्कुल क्लास 10 एग्जाम पास होना चाहिए science mathematics with ITI certificate in related trade और 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और डिग्री डिप्लोमा होल्डर्स के लिए ड्राफ्टमैन के लिए देख सकते हैं 5 पोस्ट है, क्लास 10 एग्जाम पास होना चाहिए साइंस और मैथमेटिक्स में, बीई बीटेक डिग्री होनी चाहिए रिलेटेड ट्रेड में 1 साल के एक्सपीरियंस के साथ, और या फिर डिप्लोमा होना चाहिए रिलेटेड ट्रेड में 2 साल के एक्सपीरियंस के साथ। ठीक है, इसी प्रकार अब N T C, S T C, N S C holder के लिए class, class 10 science mathematics ITI certificate related trade में 3 साल का एक्सपीरियंस। ठीक है, ये अभी आगे आने वाली सारी वैकेंसीज में सेम टू सेम होंगे।
ठीक है, अब यहाँ पर अदर वैकेंसीज देख सकते हैं। क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर इलेक्ट्रीशियन की ग्यारह पोस्ट हैं। Craft instructor electrician degree diploma holders के लिए जीरो सेवन पोस्ट हैं और एलिजिबिलिटी सेम है। Craft instructor refrigerator and air conditioning technician के लिए N T C, S T C, N S C holders के लिए नौ पोस्ट हैं और एलिजिबिलिटी सेम रहेगी। Craft instructor refrigeration air conditioning technician degree diploma holder के लिए सात पोस्ट हैं और एलिजिबिलिटी सेम रहेगी दोस्तों। Craft instructor fashion designing and technology N T C, S T C, N S C holders के लिए जीरो नौ पोस्ट हैं। आप वीडियो पॉज करके चाहें तो इनकी जो एलिजिबिलिटी डिटेल्स है और यहाँ पर जो वैकेंसीज़ के नेम है वो यहाँ पर एक बार को आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारी वैकेंसीज आई हैं। हर वैकेंसीज में पाँच, आठ, नौ, दस ऐसे पोस्ट हैं और सारे जो वैकेंसीज़ के नेम हैं वो अलग अलग हैं। ठीक है दोस्तों, अभी मैं आगे की डिटेल्स आपको बता देता हूँ। पहले आप यहाँ पर वीडियो पॉज करके अगर आपसे संबंधित कोई वैकेंसी है तो वहाँ पर देख सकते हैं। अभी यहाँ पर आप वैकेंसी से संबंधित ग्रेड पे देख सकते हैं। वैसे सारी वैकेंसीज जो कि है ग्रेड बी की, उनकी जो ग्रेड पे है वह बयालीस सौ रुपये की होगी और कैटेगरी वाइज जितनी पोस्ट अवेलेबल है वहाँ पर वीडियो पॉज करके आप देख सकते हैं। ठीक है, ग्रेड बी की पोस्ट के लिए बयालीस सौ ग्रेड पे है और यहाँ पर वैकेंसीज की डिटेल्स दी हुई हैं। अभी यहाँ पर देख सकते हैं वर्कशॉप अटेंडेंस जो कि ग्रेड सी की पोस्ट है, उसका जो ग्रेड पे है वह उन्नीस सौ ग्रेड पे होगा। ठीक है, अभी यहाँ पे और आगे देख सकते हैं डिटेल्स जो एग्जामिनेशन स्कीम है आपका दोस्तों पूरा जो एग्ज़ाम होगा वह एक ही टीयर में होगा। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है टीयर वन होगा आपका, दो घंटे का पेपर का समय होगा, दो सौ नंबर का पेपर होगा और दो सौ मार्क्स होंगे। और सेक्शन ए देख सकते हैं, सेक्शन ए सौ नंबर का होगा आपका, जिसमें एम सी क्यू क्वेश्चन आएंगे और सब्जेक्ट जो होंगे वह होंगे general awareness, general intelligence and reasoning, arithmetical and numerical ability, Hindi language और test of English language and comprehension. ठीक है, बीस मार्क्स का हर एक सब्जेक्ट होगा। टोटल सेक्शन ए में पाँच सब्जेक्ट होंगे। सेक्शन बी में जो भी ट्रेड है आपका उससे रिलेटेड सौ क्वेश्चन आएंगे। ठीक है दोस्तों, अभी यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपका कोई भी एक क्वेश्चन गलत हो रहा है तो उसमें पॉइंट टू फाइव नंबर आपके कट जाएंगे। ठीक है, और ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होंगे जैसा कि पहले बताया मैंने। और जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स होंगे वो अगर आगे की साइड में मैंने लगाया होगा तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। वैसे ज़्यादा नहीं है, चालीस पैंतालीस परसेंट ऐसे ही सारे कैटेगरीज के लिए हैं। और मॉक टेस्ट आपके ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया है, वहाँ से जाकर देख सकते हैं। वन टीयर में एग्जामिनेशन होगा। अगर कोई क्वेश्चन एग्जाम में गलत आता है तो वह सभी के लिए उसको मार्क्स को ऐड किए जाएंगे। एज रिलैक्सेशन यहाँ पर देख सकते हैं, एस सी एस टी के लिए ग्रुप बी और सी पोस्ट के लिए पाँच साल का एज रिलैक्सेशन, ओ बी सी के लिए ग्रुप बी और सी पोस्ट के लिए तीन साल का रिलैक्सेशन, पी डब्ल्यू डी candidates के लिए ग्रुप बी और सी के लिए दस साल का एज रिलैक्सेशन, पी डब्ल्यू डी के लिए बी और सी ग्रुप के लिए पंद्रह साल का relaxation, P W D O B C group B और सी पोस्ट के लिए तेरह साल का एज रिलैक्सेशन। अब जो डिपार्टमेंट में है, जो ऑलरेडी वर्किंग है कैंडिडेट सेंट्रल गवर्नमेंट में, एन सी टी दिल्ली में, ठीक है, उनके लिए ग्रुप बी पोस्ट के लिए पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। और ग्रुप सी पोस्ट के लिए देख सकते हैं अप टू चालीस साल का एज रिलैक्सेशन, जिसमें पैंतालीस साल एस सी एस टी, तैंतालीस साल ओ बी सी को मिलेगा। ठीक है, एक्स सर्विसमैन है अगर आप भी, आप तो मिलिट्री सर्विस के साथ तीन साल का और एज रिलैक्सेशन मिलेगा।
और अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं तो पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा जनरल को, दस साल का एस सी एस टी और आठ साल का ओ बी सी को। अगर डिफेंस डिसेबल्ड कैंडिडेट हैं आप तो पैंतालीस ईयर का आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा, जिसमें पचास साल का एस सी एस टी और अड़तालीस साल का ओ बी सी को मिलेगा। Widows, divorced women, women judicially separated who are not remarried, उनको ग्रुप सी पोस्ट के लिए पैंतीस साल का रिलैक्सेशन, जिसमें चालीस साल का एस सी एस टी और अड़तीस साल का ओ बी सी को मिलेगा। इंस्ट्रक्शन में देख सकते हैं आपके पास जो भी कैंडिडेट होंगे S C S T, O B C, P W D, E W S, X S M जो भी होंगे वह सात चार दो हज़ार तेईस को बने होने चाहिए या उससे पहले बने होने चाहिए, उसके बाद में नहीं बने होने चाहिए। ठीक है, अभी ये नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला है, अगर आपके जैसे आगे सिचुएशन होगी तो उसमें हम आपको ज़रूर बताएंगे प्रेडिक्शन में कितना हो सकता है। और आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं कि यह फॉर्म आपको कैसे फिल करना है। जैसा कि पहले डेट बताया था, नौ मार्च से सात अप्रैल के बीच ही आप फॉर्म भर सकते हैं और जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस पोस्ट से रिलेटेड सभी डिटेल्स यहाँ पर आपको बता दी गई है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम उसको ज़रूर रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और जैसा भी आपका रिव्यू हो चैनल से संबंधित वो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।